Hello, what's up guys? My name is Vinod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to add icon on any React project in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे चैनल Thapa Technical पे। बताना चाहूँगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है। क्यों? क्योंकि आपको याद है मैंने गिटहब प्रोफाइल वाला जो ये प्रोजेक्ट इसको क्रिएट किया था कुछ दिन पहले, जहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि आप hooks basically use effect and then API, third party API, promises, async await की मदद से कैसे ये ऑसम वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो, जहाँ पे जो कुछ भी डेटा आपको दिखाई दे रहा है सब के सब डायनामिक है। लेकिन क्या होगा इस कल के दिन अगर आपको यहाँ पे कुछ आइकन ऐड करना रहा तो हम क्या करते हैं, मोस्टली FontAwesome यूज करते हैं, नहीं तो बूटस्ट्रैप फोर आपने यूज किया तो ग्लिफिकॉन, नहीं तो पता नहीं थरी थरी के बहुत सारे भरे पड़े आइकन्स जो हम यूज करते हैं एंड हर एक को यूज करने के लिए we have a link. लेकिन गाइस क्यों ना मैं आप लोगों को एक ऐसा पैकेज बताऊं जिसको आपने बस एक बार इंस्टॉल करना है एंड दुनिया भर का जितना भी आप देख सकते हो आइकन्स, चाहे वो आपके एंट डिजाइन हो, चाहे आपके वो बूटस्ट्रैप के डिजाइन हो, चाहे वो आपका FontAwesome ही क्यों ना हो, देखो गाइस सब कुछ एक ही पैकेज के अंदर अवेलेबल है। अब जो चाहो उसको बहुत इजीली यूज कर सकते हो, खाली आपको एक पैकेज को इंस्टॉल करना है एंड इसको कैसे यूज करना है वो तो मैं अभी आपको बता ही दूंगा। तो बिलीव मी गाइस ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप मन डेवलपमेंट या अगर आप रिएक्ट में प्रोजेक्ट करना चाहते हो। एल्स क्या हो जाता है, अगर आपको FontAwesome यूज़ करना था तो आपने क्या क्या FontAwesome का लिंक लेते जाके पता नहीं क्या कुछ करते हैं, कल के दिन पता चला नहीं मुझे तो आ, ये बॉक्स आइकन्स इनमें से भी कुछ चाहिए मुझे, तो उसके लिए फिर अलग ही कुछ करना पड़ता। बट अब ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ एक पैकेज एक बार इंस्टॉल करना है एंड जो आपको आइकन चाहिए आप उसको बहुत इजीली यूज कर सकते हो और हमें कुछ करना भी नहीं, यहाँ पे दे रखा है copy paste copy paste, that's it. Alright बातें तो बहुत होगी, अब मैं आपको इसका फायदा बताता हूँ। देखिए सबसे पहले आप देख सकते हो गिटहब के हमारे जितने भी सभी जेन्युइन यूजर है, ठीक है, क्यों ना गाइस ऐसा हो कि इनके सामने मैं एक वेरीफाइड वाला बैच लगा दूं। अब मुझे पता वेरीफाइड वाला बैच अगर आपको लगाना होता आप क्या करते, आप ऑब्वियसली FontAwesome पे जाते, मोस्टली नाइन्टी परसेंट लोग FontAwesome पे जाएंगे एंड सर्च करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं, अगर मैं आपको बताऊं यहाँ हमारे पास बहुत सारे जैसे फ्लैट कलर आइकन्स है एंड यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे so we have this F C approval, ये वाला जो पार्ट है, तो क्यों ना गाइस ये वाला जो पार्ट है जो ये अप्रूवल आई थिंक बहुत छोटा दिख रहा है आप लोगों को, ये कहाँ गया? ऑलराइट यहाँ पे देखिए ये ये पार्ट अगर मैं यहाँ पे ऐड कर दूं तो कैसा रहेगा, एंड बूम गाइस मैंने ऐड कर दिया। तो देखो मतलब कितना ऑसम लग रहा, वरना आप सोचो इसको ऐड करने के लिए हमें क्या कुछ नहीं करना पड़ता। लेकिन मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा सिर्फ एक लाइन का कोड, वो भी यही है, वो भी इन्होंने दे रखा, खाली कॉपी पेस्ट, सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है एंड मेरा काम हो गया। एंड कितनी ऑसम तरीके से मैंने सिर्फ एक जगह पे रखा एंड ऑटोमेटिक सब जगह पे ये वेरीफाइड हो गए। एंड सिर्फ इतना ही नहीं गाइस, आप चाहो तो कोई भी आइकन्स किसी भी समय कहीं पे भी किसी भी प्रोजेक्ट में यूज कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड उससे पहले बताना चाहूंगा गाइस, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड बताना चाहूंगा जावास्क्रिप्ट इन सिक्सटीन आवर्स वाले वीडियो को भी अभी तक अगर आपने चेकआउट नहीं किया तो गाइस जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज्यादा ऑसम है। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैं उसी प्रोजेक्ट पे आ चुका हूँ जो बेसिकली ये है, ठीक है। एंड अगर आपको लगता है ये सारी चीज़ें मैंने कैसे बनाया तो ऑलरेडी सोर्स कोड एकदम फ्री में मैंने अवेलेबल किया हुआ गाइस, आप यहाँ पे फॉक एंड स्टार इसको कर सकते हो, नहीं तो आप सिंपली यहाँ पे जिप फाइल, नहीं तो किसी भी तरीके से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है।
सारे कोड्स फ्री है इसमें, बेसिकली जितने भी मेरे गिटहब के सब यहाँ पे मैंने ऐड किया हुआ है, ठीक है। तो देखिए गाइस मुझे क्या करना है, इसमें खाली वो आइकन ऐड करना है, ठीक है। तो वो मैं कैसे कर सकते हैं, देखो सबसे पहले आपको इस पे जाना है react icons, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ऑब्वियसली फ्री में इधर मिलने ही वाला है, ठीक है। तो आपको ये जो कमांड दिख रहा है that is, अगर कुछ भी इंस्टॉल करना हो तो हम क्या लिखते हैं, npm install and then जो भी पैकेज का नाम होता है, ठीक है। तो सिंपली आपको इसको करना है कॉपी, ठीक है। आपको अपने प्रोजेक्ट पे चलना है, टर्मिनल ओपन करना है, इसको क्लोज कर देता हूँ। जहां पे भी आपका प्रोजेक्ट है उसका जो मेन फोल्डर है, main folder in the sense कि जहां पे ये देखोगे, इसमें अगर आपको दिखाऊं, क्योंकि बहुत सभी लोग क्या गलती कर देते हैं, लाइक प्रोजेक्ट के अंदर कंपोनेंट के अंदर जाके <laughs> मैंने ऐसे भी देखा कैसे जो वहां पे जाके इंस्टॉल, ऐसा नहीं। आपका जो मेन रूट फोल्डर है जिसके अंदर अगर आप you know इस तरीके से टॉगल करते ही पैकेज डॉट जेसन फाइल अगर आपको मिले तो आपको उसी फोल्डर पे इंस्टॉल करना है, सिंपल, ठीक है, ताकि आपके इस पैकेज डॉट जेसन फाइल को ये पता चले कि आपका ये जो प्रोजेक्ट है किस किस पैकेज पे डिपेंडेंट है, एंड बाद में वो फाइल को शेयर करने में थोड़ा ईजी हो जाता है, ठीक है। तो इतना आपको बस ध्यान में रखना है। अभी मैं क्या करता हूँ, मेरा जो मेन रूट फोल्डर वो है मेरा थापा रिएक्ट ऐप, आप देख सकते हो मैं बेसिकली उसी के अंदर हूँ। आपको सिंपली इसको पेस्ट कर देना, जूम कर दे एक सेकंड, और मैं जूम कर देता हूँ, देखो उसके अंदर जाके same copy and then paste npm install react icons, ये बस इसको copy and then enter hit कर देना है। एंड द मोमेंट गाइस आपका ये इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है, द मोमेंट आपका इंस्टॉल हो गया, जस्ट मेक श्योर करो कि आपका ये प्रॉपर इंस्टॉल हुआ है नहीं। So again go to package dot json file, यहाँ पे जस्ट चेक करो and boom guys react icons, अगर इस तरीके से आपको ये दिख गया इट मींस आपका ये इंस्टॉल हो चुका। अब आपके पास पावर है, आप कुछ भी आइकन्स को कभी भी किसी भी तरीके से इस प्रोजेक्ट के अंदर यूज कर सकते हो। तो इसको मैं हटाता हूँ एंड अगेन मैंने आपको बता ही दिया था मुझे यूज करना है किसको, ये वाला जो पार्ट है FlatIcons में ये अप्रूव्ड वाला, ठीक है। तो मुझे देखो क्या करना है, खाली इसको कॉपी करना है, लेकिन उससे पहले ये वाला जो पार्ट है इसको मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा कि भाई इस पर्टिकुलर पैकेज से, मतलब ये पर्टिकुलर जो भी साइट से वहां से मुझे इस आइकन को यूज करना है, बेसिकली गेट करना है। एंड तो मैंने इस तरीके से इसको कॉपी की, मुझे यहाँ पे चाहिए बेसिकली आप देख सकते हो यहाँ पे जो लॉगिन वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है बेसिकली उनका नाम है, वो यूजर का नाम है ये, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये चाहिए आइकन, मुझे वेरीफाइड यहाँ पे चाहिए, लेकिन उससे पहले मुझे इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। मैंने इंपोर्ट की, see here we have our icon name, ठीक है। तो इसको कॉपी करता हूँ ना, ये भी कॉपी हो गया, कुछ नहीं करना, पेस्ट। देखो मैंने कुछ नहीं किया। अब ये जो पार्ट है इसको एज एन कंपोनेंट की तरह हमें यूज करना पड़ेगा। सो मैं लॉगिन पे चलता हूँ, इस तरीके से फॉरवर्ड स्लैश उसको ऐड की एंड then मैंने उसको क्लोज किया। सो गाइस ये आपको ध्यान में देना है कि आपको उसको यूज किस तरीके से करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इस तरीके से सिंपली एज अ कंपोनेंट आपको समझना है, क्योंकि हमने उसको ऑलरेडी यहाँ पे इंपोर्ट तो कर ही चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी इंपोर्ट कर ही चुका है and then as a component, ठीक, आपको जहां पे भी चाहिए बस उसको यूज कर देना है। कंट्रोल एस सेव एंड अब अगर मैं यहाँ चलता हूँ एंड इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, एक सेकंड रिफ्रेश करके क्या फ़ायदा, मैंने ऑन तो किया ही नहीं, आई मीन सर्वर स्टार्ट करना पड़ेगा, यानी स्टार्ट इस तरीके से, ठीक है। एंड द मोमेंट इसको मैंने स्टार्ट कर दिया, सो गाइस अब आप जादू देखना कि कितनी easily, I don't know guys आपको ये मालूम था या नहीं, लेकिन ये ट्रिक बहुत ही ऑसम लगा मुझे कि हम इतनी ईजी तरीके से आइकन्स को यूज़ कर सकते हैं। And now guys let's assume कि मुझे FontAwesome चाहिए, तो मुझे ऑफिशियल FontAwesome वेबसाइट पे जाने की कोई नीड नहीं, डायरेक्टली यहाँ पे FontAwesome पे जाऊंगा। ये देखो गाइस, आपको अगेन FontAwesome यूज़ करने के लिए इस वाले जो इंपोर्ट है इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है। तो F A represent your font and then awesome. Suppose यहाँ पे कुछ वेरीफाइड है क्या, चलो कोई नहीं गाइस, ये जो गिटहब वाला जो पार्ट है चलो इसे कोई मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे चल के इसको मैंने पेस्ट की एंड अगेन इसके बदले मुझे इसको पेस्ट कर देना है, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड बूम गाइस, से मुझे गिटहब का लोगो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मतलब अब आप देख सकते हो कि कितनी इजीली, चाहे वो FontAwesome हो चाहे वो जो कुछ भी हो, यहाँ पे जो देखो DevIcons, box icons, flat colour icons, game icons, जो आइकन्स भी यहाँ पे अवेलेबल है, कितनी इजीली आप अपने रिएक्ट प्रोजेक्ट में उसको यूज कर सकते हो। बेसिकली यहाँ पे वो ये रहा। तो ये है ना कितना ऑसम। सो गाइस इस वीडियो को प्लीज अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम में गाइस हर प्रोजेक्ट में आइकन्स होता ही होता है एंड आई थिंक इससे ज्यादा सिंपलेस्ट तरीका नहीं होगा आपको आइकन्स ऐड करने का, ठीक है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड आई रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। सो गाइस प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी। क्या आपको ये ट्रिक मालूम था या नहीं, नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना। एंड बताना चाहूंगा गाइस इस जावास्क्रिप्ट इन 16 आवर्स वाली वीडियो को अभी तक अगर आपने चेकआउट नहीं किया प्लीज चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड मेरे चैनल Thapa Technical को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.